नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ प्रोफेसर भावना और आज मैं एक ख़ास वजह से आपके सामने उपस्थित हूँ। और ये वजह है आपको ये बताने की कि आखिर क्यों मीडिया डिक्शनरी इनिशिएटिव जैसे अथक अनवरत प्रयासों की ज़रूरत है आज भारत जैसे विकासशील देशों में। जैसा कि हम जानते हैं कि आज बड़ी तेज़ी से मीडिया का जो दखल है वो हमारी ज़िंदगी में बढ़ा है। ऑडियो, वीडियो, टेक्स्ट, मीम्स, ये सारे रूप धर के जो मल्टीमीडिया है आज हम पर ढेर सारे मैसेजेस की बमबारी कर रहा है और हम सब कहीं ना कहीं इस इंफॉर्मेशन ओवरलोड से पीड़ित हैं। इसके साथ ही साथ आज जो ये डिजिटल युग है, इस युग में महिलाओं के प्रति डिजिटल हिंसा भी बढ़ी है और फ़ोटोशॉप की बात करें या फिर फेक आईडीज़ के ज़रिए महिलाओं को बदनाम करने की, उन्हें ब्लैकमेल करने की कोशिश की जाती है, जिसकी वजह से महिलाएँ अपने आप को सीमित कर लेती हैं और वो डिजिटल जो प्लेटफॉर्म्स हैं उनसे दूरी बना लेती हैं, वो डॉक्सिंग, साइबर बुलिंग, ट्रोलिंग का शिकार होती हैं और कहीं ना कहीं इससे फिर एक डिप्रेशन भी आता है, एक डर भी उनके मन में पैदा होता है। और ये जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है उसने इसमें और आग में घी डालने का काम किया है। पहले कहा जाता था कि कानन सुनी से ज़्यादा हमें आँखों देखे पे विश्वास करना चाहिए, लेकिन आज जो ये ऑगमेंटेड रियलिटी जैसी तकनीक है, कहीं ना कहीं इन्होंने ये जो कहावत थी उसे झूठा साबित कर दिया है, क्योंकि आज जिस तरीके के वीडियोस, फेक वीडियोस हमारे सामने आते हैं इन ऑगमेंटेड रियलिटीज़ के ज़रिए जिन्हें बनाया जाता है, उसने सच और झूठ के बीच का जो फ़र्क है उसे बहुत ही कम कर दिया है। आम आदमी की तो बात छोड़ दीजिए, मतलब जो लोग बहुत एक्सपर्ट हैं उन्हें भी कई बार ये आइडेंटिफाई करने में बड़ा मुश्किल हो जाता है कि जो वीडियो वो देख रहे हैं वो सही है या फिर फेक वीडियो है या डीप फेक वीडियो है। तो इस वजह से अब तो आँखों देखी पे भी विश्वास करना कहीं ना कहीं बड़ा मुश्किल हो गया है। और अगर मैं एजीआई की बात करूं तो उसके ज़रिए जो ये दैत्याकार टेक कंपनीज़ हैं, आज उनके पास ये ताकत हो गई है कि वो मास ओपिनियन जो है उसको बदलने की भी क्षमता रखती हैं। तो अब सवाल ये उठता है कि इस तरीके से हाथ पर हाथ रखकर हम चुप तो नहीं बैठ सकते, कुछ तो करना होगा। और फिर रास्ता वही है मीडिया साक्षरता का। पर फिर दूसरा सवाल ये है कि आखिर मीडिया साक्षरता की राह अगर इतनी आसान होती तो अब तक दुनिया कब की मीडिया लिटरेट हो चुकी होती, मीडिया साक्षर हो चुकी होती। ठीक है, स्कूल कॉलेजेस की अगर हम बात करें तो वहाँ फिर भी जो करिकुलम्स हैं उनके ज़रिए जो स्टूडेंट्स हैं उनको मीडिया साक्षर बनाया जा सकता है। और ख़ास तौर से अगर देखा जाए तो धनी देशों के लिए फिर भी यह संभव है। अगर हम गरीब देशों की बात करें या जो विकासशील देश हैं उनकी बात करें तो वहाँ पर तो और मुश्किल हो जाती है। अच्छा, इसकी भी अपनी एक लिमिटेशन है। वजह यह है कि ये तो लाइफ लॉन्ग लर्निंग स्किल है Media Literacy, क्योंकि जो मीडिया टेक्निक्स हैं वो तो समय समय पर बदलती रहती हैं और जो करिकुलम है उसकी अपनी एक लिमिट है। तो उस लिमिट को ध्यान में रखते हुए आप पूरी ज़िंदगी तो करिकुलम किसी को नहीं पढ़ा सकते। तो ऐसे में फिर मीडिया साक्षर लोगों को कैसे बनाया जाए, और ख़ास तौर से उस तबके को जो कि इस औपचारिक शिक्षा से बहुत दूर है, क्योंकि अगर मैं भारत जैसे देश की ही बात करूँ तो हमारे यहाँ पर जो ये औपचारिक शिक्षा है वो 30% आबादी को भी नहीं मिल पा रही है, यानी 70% जो आबादी है वो आज भी औपचारिक शिक्षा से बहुत दूर है। तो उन तक मीडिया साक्षरता को कैसे पहुंचाया जाए, उनके अंदर मीडिया साक्षरता की भूख किस तरीके से जगाया जाए, ये एक बहुत बड़ी चुनौती है। तो जाहिर सी बात है कि उन्हें कहीं ना कहीं शुगर कोटेड जिस तरीके से दवाइयाँ होती हैं जो हम बच्चों को देते हैं, उसी तरीके से मीडिया से संबंधित जो जानकारी है बहुत ही रोचक अंदाज में, बड़े ही मनोरंजक अंदाज में उनकी ही अपनी स्थानीय बोलियों में, भाषाओं में उन तक पहुंचाएंगे तो उनकी जो समझ है मीडिया को लेकर वो बढ़ेगी, उनकी जो भूख है मीडिया को जानने की वो बढ़ेगी। और यही प्रयास Media Dictionary कर रही है। और ये प्रयास करते करते आज Media Dictionary को दो साल हो गए हैं और तीसरे वर्ष में Media Dictionary प्रवेश कर रही है। हिंदी, अंग्रेज़ी, बांग्ला, उर्दू, फ्रेंच के साथ साथ भारत की चौंतीस स्थानीय बोलियों और भाषाओं में हम Media Dictionary के माध्यम से लोगों को मीडिया जागरूक करने का प्रयास कर रहे हैं। और इस Media Dictionary परिवार में 50 से ज़्यादा मीडिया शिक्षक, स्कॉलर्स, स्टूडेंट्स, गृहिणियाँ, थिएटर आर्टिस्ट, साहित्यकार हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शायद दुनिया के इक्का दुक्का ही ऐसी संसद हो जहाँ पर महिलाओं की हिस्सेदारी 50 प्रतिशत हो, लेकिन Media Dictionary में 70 प्रतिशत से ज़्यादा महिलाओं का योगदान है और यह Media Dictionary को एक अलग ऊंचाई देती है, एक अलग पहचान इससे Media Dictionary की बनती है कि इसमें सबसे ज़्यादा जो सदस्य हैं वो महिला सदस्य हैं Media Dictionary परिवार में।
हमारी एक कोशिश है कि देश और दुनिया की जितनी भी भाषाएं और बोलियां हैं, उन सभी भाषाओं और बोलियों में Media Dictionary के जो ये वीडियोस हैं ये आम जन तक पहुँचे और लोग मीडिया साक्षर हों और इस तरीके से लोगों में मीडिया के प्रति जागरूकता बढ़ाई जाए, उन्हें मीडिया साक्षर बनाया जाए और मीडिया साक्षरता की जो ये राह है उसे और आसान बनाया जाए। मैं शुक्रगुजार हूँ Media Dictionary परिवार के सभी सदस्यों की, साथ ही मैं शुक्रगुजार हूँ उन सभी साथियों की जो पर्दे के पीछे रहते हुए लगातार Media Dictionary को सपोर्ट कर रहे हैं। मैं शुक्रगुजार हूँ दीपक राज सुमन की, मैं शुक्रगुजार हूँ वनाबी इंडिया के जो प्रमुख हैं मनीष कुमार जी की, मैं शुक्रगुजार हूँ प्रेस्टीज इंस्टीट्यूट में पढ़ने वाले जतिन की जो लगातार क्रिएटिव पोस्टर्स वगैरह हमारे लिए बनाते रहते हैं और उनका जो टेक्निकल सपोर्ट है हमें मिलता रहता है। और उसके साथ ही साथ मैं शुक्रगुजार हूँ आप सब की Media Dictionary को इतना प्यार, समर्थन, सहयोग और प्रोत्साहन देने के लिए। Thank you so much. Happy birthday Media Dictionary. It's your second birthday. May you live long for decoding media and promoting media literacy.